हलो स्टुडेंट, क्रियेटिव कंप्यूटर एजूकेशन के MS Excel वीडियो टुटोरियल में मैं एरविंद कुमार एक वर फिल से आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो पिछले वीडियो में हमने सम और एवरेज फंक्शन के बारे में जाना और मुझे उमीद है कि आपने इसे बहुत अच्छे से सीखा होगा और आपने इस पे वर्क भी किया होगा आज हम जानेंगे सम इफ फंक्शन के बारे में यहाँ पर जो सम है इसके बारे में हमें पता है कि सम का क्या मतलब होता है और हम किस तरीके से एक्सल में सम फार्मूले का सम फंक्शन का इस्तमाल करते हैं लेकिन यहाँ पर एक चीज और एड़ हो चुका है इफ और इफ का मतलब मैं आपको बता देता हूँ इसका मतलब होता है यदी तो देखते हैं कि सम इफ से हम क्या काम करा सकते हैं तो यहाँ पे सम फार्मूला का उप्योग नमबरों में किसी खास अंको के जोड के लिए करते हैं ध्यान देंगे दोस्तों मैंने यहाँ पर एक सब्द का इस्तमाल किया है खास खास का क्या मतलब होता है जैसे मान लीजे कि आपके पास एक से लेके दस तक के नमबर हैं और इन नम्बरों में किसी खास नम्बर जैसे यहां से मैंने लिया तीन और यहां से लिया मैंने पांच, मैं सिर्फ इन दो नम्बरों को जोड़ना चाहता हूँ, तो यह दो नम्बर मेरे लिए खास हो गए, या हमारे पास कुछ ऐसे नम्बर के लिस्ट हैं, जैसे 1 है, 5 है, 3 है, 2 है, 7 है, फिर 5 है, अब इन में हम, मैं सिर्फ 5 नम्बर को अड़ कराना चाहता हूँ, तो यहाँ पे 5 हमारे पास 2 टू टाइम्स में है, तो यह जो 5 हुए है, यह पूरी लिस्ट में 2 जगा है, और यह नम्बर मेरे लिए खास हो सकते हैं, तो समझ माया दोस्तों आपको किस तरीके से हम खास की बात करेंगे, खास का मतलब यह हुआ कि अगर लिस्ट में कोई ऐसा नम्बर है, जिसे हम सिर्फ उसी नम्बर को सम कराना चाहते हैं, तो उसे हम खास अंक कह सकते हैं, या विसेस अंक कह सकते हैं, तो कुछ इसी टाइप का काम हम सम इफ फार्मूले का उप्योग करके करते हैं, चलिए, आगे देखते हैं, कि इसका फॉर्मिट क्या होगा, तो यह देखिए आपके सामने आगया फॉर्मिट, यहां पे हमें क्या करना है, ज़रा हम इसे समझते हैं, सबसे पहले एकवल्टू, यह पता है हमें, कि एकवल्टू लगाना जरूरी होता है, उसके बाद फार्मूले का नाम है सम इफ, यहां पे रेंज, यह भी हमें पता है, रेंज का क्या मतलब होता है, कॉमा लगाना है, यहां पे हमें एक नई चीज मिल रहे है, यह क्राइट पे जहां पे हमने एक database त्यार किया है, आएए देखते हैं, उसे करके, उसके लिए हम जाते हैं, excel की sheet पे, तो यह देखिए दोस्तो, यह है sum if का एक database, इसमें मैंने किया किया है, जरा उसे समझ लेते हैं पहले, यहां पे मैंने, एक list बनाया है जिसमें कुछ number है जैसा यहाँ पर 4 है 5 है 4 4 4 4 5 10 5 4 2 अब जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था sum के बारे में तो पहले हम sum लगाते हैं तो हमने लगा equal to sum open bracket और हमने range को select किया और bracket को close किया और enter press किया तो यह sum आ गया हमारे पास जो 61 है जो correct होगा हम चाहें तो इसे जोड़ भी सकते हैं लेकिन हमें विश्वास है कि यह answer correct होगा तो यहाँ पे जब sum किया हमने तो हमने किया कि पूरे range को sum करा दिया नहीं पूरे range को जोड़ दिया लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि एक particular number को आप जोड़ें for example मैं यहाँ से लूँगा 4 यहाँ पे भी 4 है यह भी 4 है यहाँ पे भी 4 है और यहाँ पे भी 4 है मैं आपसे यह कह दूँ कि आप इन number को इस range से जोड़ के दे इसका result क्या होगा तो यहाँ पे problem होगे हम इस काम को sum function के थूरू नहीं करा सकते है इसके लिए हमें इस्तमाल करना पड़ेगा sum if function का और यह जो 4 number मैंने highlight किये हैं 4 को यह इस list में खास number हो गए मेरे लिए क्योंकि मैं सिर्फ in hue को जोड़ना चाह रहा हूँ बाकी number को मैं नहीं जोड़ना चाह रहा हूँ तो यह number मेरे लिए खास number हो गए तो समझ में आया आपको कि किस तरीके से हम sum if function में किसी भी range के अंदर जो भी number आते हैं उनमें से किसी खास number को हम किसी खास number का sum निकाल सकते हैं और उसके लिए हमें इस्तमाल करना पड़ेगा sum if function का तो आई यह इसे करके देखते हैं तो हमें ज़्यादा समझ में आएगा तो मैंने यहाँ पे लिखा equal to sum if bracket open किया अब यहाँ देखिए आप ध्यान देएंगे यह range की demand कर रहा है यहाँ पे तो range हमें पता है क्या होता है first sale से last sale इसके लिए मैंने इसको पूरे को select किया यह हमने बनाया range उसके बाद हमसे क्या कहा जा रहा है एक comma लगाएंगे यहाँ पे तो जैसी comma लगाए देखिए अब criteria highlight होने लगा और sum off हो गया तो criteria की जब बात होगी तो criteria का मतलब होता है किसको तो यहाँ पे हमें किसको जोड़ना है चार number को जोड़ना है तो criteria में हम लिखेंगे 4 समझ में आ रहा है आपको उसके बाद हमने लगाए एक और comma निकालना चाहते हैं वो कहां से कहां तक के range में निकालना चाहते हैं ऐसा हो सकता है कि मैं यहां से चलू और यहां तक ही रह जाओ या यहां से चलू और यहां तक रह जाओ या यहां से चलू और यहां तक रह जाओ ऐसा हो सकता है चलिए इसे भी करके देखेंगे तो फिलहाल हम का करते हैं यहां से पूरे को range बनाते हैं यानि कि पूरे list में से हमको समचाइए किसका 4 number का तो हमने एक बार फिर से पूरे का range बना लिया और bracket close करते हैं और enterprise करते हैं तो यह देखे रिजल्ट आगया हमारे पास 24 जरा एक बार देखते हैं क्या correct है तो एक, दो, तीन, चार, पांच और यह 6 और 6 को अगर हम 4 से multiply करें तो रिजल्ट हमारा आएगा 24 तो समझ में आया आपको फिर से हम इसे करके देखते हैं हमने लगाए equal to sumif bracket open किया अब हमसे demand की जा रही है range की तो range में हम पूरे range को लेंगे यानि पूरी list को लेंगे तो हमने list लिया कॉमा लगाया अब हमसे पूछा जा रहा है criteria तो criteria में हमने number दिया 4 फिर से कॉमा लगाया और अब कहा जा रहा है sum range तो इस बार हम sum range को कम कर देते हैं हम sum range बनाएंगे यहां से लेके यहां तक यानि यह जो मैंने अभी sum range बनाया है इसी में आप हमको 4 number को जोड़के उसका sum बताए यह देखे मैंने 4 को ignore किया है यहां तक list में मैं नहीं आया हूँ अब मैं bracket close करता हूँ और enter press करूँगा तो अब देखे क्या list रिजल्ट आया 24 क्या यह सही है देखते हैं 1,2,3,4,5 यह गलत हो गया है ऐसा क्यूं हुआ मैं फिर से चेक करूँगा ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मैंने range में पूरे list को लिया है अगर हम sum range यहां पर ना भी बनाये तो हमारा काम हो जाएगा एक मिनिट मैं ऐसा करता हूँ इस sum range को कम करता हूँ मैंने sum range भी यहां से यहां तक ही बनाया अब मैं enterprise करूँगा अब देखे क्या हुआ 20 आगया result ऐसा क्यों हुआ क्योंकि मैंने range भी बनाया यहां तक और sum के लिए भी मैंने कहा है यही तक अगर मैं range पूरा बना लूँ और sum को कम करा दूँ तो भी वो पूरे range में से जोड़के हमें 4 का result देगा तो इस तरीके से हम किसी भी list में से किसी भी number में से किसी खास number का sum निकाल सकते हैं और उसके लिए हमें इस्तमाल करना पड़ेगा sum if function का समझ मैं आपको किस तरीके से हम sum if function से किसी खास अंक का sum निकाल सकते हैं तो इसके लिए आपके text book में ये data दिया गया है आप इसे अपने computer पे type करेंगे और इस formula से आप इसे करके देखेंगे यहाँ पे देखे मैंने क्या किया है? यहाँ पर मैंने range बनाया है और सिर्फ criteria दिया आपने sum range यहाँ नहीं बनाया इसलिए यहाँ पर result आया है 15 तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, सम के लिए हम कुछ और डेटा को देखेंगे, लिए्स नहीं कुछ storedशा सम भीदा में आया होगा को कराकारा किन्मेच को और बार डेखेंगे नहीं, गिए्सेड्द कार दकार शह्या है, आपको दो फड़रा आपको दाने स ऑ जिताए खरां। सम उन्हाओ vielä देखेंगे उन्हाओतสमु़सया में, यह मैंने लिया है गूसरा एक्जामपल समीफ फंक्शन का देखते हैं यहाँ पे क्या काम हो रहा है पहले टेबल को समझते है टेबल में क्या किया गया है यहाँ पे सिरियल नंबर यहाँ पे नेम दिया गया है जो किसका नेम है हमारे सेल्समेन का नेम है यहाँ पे product का नाम दिया गया है यहाँ पे unit यानि कि कितने piece sell किये गया है और यहाँ पे rupees यानि कि कितने रुपे का sell किया गया है यहाँ पे हमने total निकालने के लिए sum function का इस्तमाल किया तो total निकल के आ गया लिकिन अगर मैं यह कहूं कि यहाँ पे इस लिस्ट में आप मुझे ये बताएं कि दीपक ने कितने रुपए का मोबाईल सेल किया तो यहाँ पे देखिए दीपक है और इसने यहाँ पे दो हजार रुपए का मोबाईल सेल किया है फिर यहाँ पे दीपक है और यहाँ पे इसने बारह हजार रुपए का मोबाईल सेल किया है तो ये लिस्ट तो बहुत छोटी है ऐसा हो सकता है कि कोई ऐसी लिस्ट बने जिसमें दीपक 5-Times, 10-Times, 100-Times आए तो सिर्फ अगर दीपक के सेल किये गए रुपए अगर हमें देखने हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, सिर्फ दीपक के ही रुपै को Sum कराना पड़ेगा, जो Sum Function से काम नहीं हो सकता है, इसके लिए हमें स्तमाल करना पड़ेगा Sum If Function का तो आईए अभी, बारी इस काम को हम करके देखते हैं, तो इसके लिए हमने क्या किया? हम यहाँ पे function का इस्तमाल करेंगे हमने लगा है यहाँ पर equal to और sumif समीफ लिखा bracket को open किया इसके बाद यहाँ देखिए क्या कहा जा रहा है range तो अब यहाँ पर प्रस्न यह है कि हम range किसको बनाए तो range बनाने के लिए हम चाहते क्या है हमें किसका जोड़ निकालना है या किस range से हमें data को निकालना है हमारे प्रस प्रस्न यह था कि हमें यह चाहिए कि दीपक ने कितने रुपे का mobile sale किया तो हमें सबसे पहले क्या ढूणना पड़ेगा कि दीपक कितनी बार है इसका मतलब यह है कि range यहाँ पर बनेगा दीपक का यानि name का column बनेगा range में तो यहाँ पर मैंने बनाया इस name वाले column को range यहाँ पर लगाया कॉमा उसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है criteria criteria का मतलब है कि इस list में यानि इस range में कौन सा बन्दा का आपको result चाहिए या sum चाहिए तो हमें चाहिए दीपक का जैसे हमने वहाँ पर 4 का किया था ऐसे यहाँ पर हम select करेंगे दीपक को यानि कि इस list में से हमें data चाहिए दीपक का तो पहले हमने range बनाया और उसके बाद criteria में क्या दिया दीपक यानि किसको range का एक और मतलब समझी है कहां से range का मतलब कहां से तो इस list से और किसको तो दीपक को इस list में दीपक को यहाँ पर कौमा लगाया और अब पुशा जा रहा है sum range ठीक है आपने इस list में दीपक को select किया लेकिन आपको sum किसका चाहिए प्रस्न क्या था कि दीपक ने कितने रुपए का mobile बेचा यानि जोड किसका निकालना है रुपए का तो अब यहाँ पर sum range जो बनेगा वो बनेगा रुपए का column तो हमने यहाँ पर sum range बनाया रुपए वाले column को अब यहाँ जड़ा समझ लेते हैं पहले क्या होगा यह function करेगा क्या पहले इस list पे काम करेगा पहले वो इस list को इस list में काम करेगा और इस list में वो ढूंडेगा कि दीपक कितनी जगा है तो दीपक एक जगा है दीपक दूसरी जगा है और दीपक तिसरी जगा है और उसके बाद यह sum range क्या काम करेगा कि जहां जहां दीपक मिला होगा उसके उसके amount को जोड़ करके हमें result दे देगा तो चलिए करके देखते हैं क्या सही आता है हमारा result तो bracket close किया और enterprise किया तो देखिए यहां पर 4400 result आया है sorry 44000 क्या सही result है तो यहां पर देखिए 20000 यहां पर 12000 और अगें 12000 यानि 12 और 12 24000 और 20000 24000 तो समझ में आया किस तरीके से हम एक list में से किसी खास बंदे की बेची गई सेल की गई रुपे का sum हमने निकाला तो यह काम हम करा सकते है sum if function के द्वारा चले कुछ और चीज़े देखते हैं यहां पर मैंने किया था दीपक के बेचे गई सेल किये गई रुपे का sum अब हम यह देखना चाहते हैं कि दीपक ने कितने piece मोबाइल सेल किये फिर से हम function का इस्तमाल करेंगे हमने लगा एक्वल टू sum if फिर से range की बात हो रही है तो किस list में आपको ढूढ़ना है हमें इस list में ढूढ़ना है कि दीपक कितनी बार है तो हमने range बनाया इसका कॉमा लगाया अब इस list में किसे ढूढ़ना है यानी criteria हमारा क्या होगा तो criteria होगा दीपक फिर से कॉमा लगाया अब sum range किसका चाहिए सवाल परास्थ हमारा ये था कि दीपक ने कितने पीस mobile बेचे तो ये बात हमें कहां पता चलेगी इस column में यई इस column में यई इस column में तो हमें ये बात पता चलेगी unit वाले column में, क्योंकि इसी column में दिया गया है कि किस बंदे ने कितने पीस mobile sale किये हैं, तो हम sum range बनाएंगे इस column को, तो होगा क्या result, पहले ये function चेक करेगा, इस पूरे list को देखेगा, इसका range हमने बना दिया, दे दिया उसको, उसके बाद हमने कहा कि इस list में criteria हमारा दिपक है, यानि कि सिर्फ दिपक को ढूंडा जाए, और जहां जहां दिपक मिले, उसके सामने जो जो unit होगा, उसका sum हमें निकाल के दिया जाए, याद रखेंगे कि sum range जो होगा, वो सिर्फ और सिर्फ number का बनेगा, क्योंकि जोड सिर्फ number का होता है अक्छरों का नहीं होता है, मतलब हम ऐसा नहीं करा सकते कि कि किस-किस product को दिपक ने बेचाईए, काम हम नहीं करा सकते हैं, तो अब हम यहाँ पे bracket close करते हैं और enterprise करते हैं, तो देखते हैं दिपक ने कितने mobile sale किये हैं, enterprise किया तो result आया 17, यानि 17, देखते हैं किया सही है, त और फिर दिपक ने आज 6, तो total हो गए 17, यानि 17, समझ में आया आपको किस तरीके से हम किसी खास salesman के data को sum करा सकते हैं, आगे चलते हैं, और अब हम देखने वाले हैं, कि इस list में Nokia mobile कितने रुपए का sale हुआ है, प्रस्न ये है Nokia mobile कितने रुपए का sale हुआ है, ये बात आपसे आपके manager, आपके supervisor या जो भी हैं, जिस company में आप काम करते हैं, वो आपसे ये सवाल कर सकते हैं, कि आप बताएं हमें कि Nokia mobile आज के date में कितने रुपए का sale हुआ है, तो उसके लिए आपने एक data तयार किया है, आपने लिखा यहां product name, यहां पे कितने piece भी के, और यहां पे कितने रुपए का भी का, यह आपने data तयार किया है, तो चलिए हम इसे करके देखते हैं, हमने range बनाएंगे हम इसको, इसे range बनाया, कॉमा लगाया, और इस range में किसका data चाहिए, यानि criteria हमारा क्या होगा, तो criteria होगा Nokia, तो हमने Nokia वाले cell पे click किया, कॉमा लगाया, और क्या result चाहिए, कि कितने रुपए का भी का, यानि sum range क्या होगा, रुपए वाला column, तो हमने यहां प पास result आया, 38,000, जड़ा चेक करते हैं, क्या result सही है, तो यहां देखिए, 20,000, 8,000, यानि टोटल होगा, 28,000, और 10,000, यानि कि 38,000, तो इसी तरीके से हम micro max या और भी चीजों का sum निकाल सकते हैं, अब यहां पे एक चीज और देखते हैं, कि मान लीजिए, कि आप से यह आर नाम के, या ऐसा हो सकता है, नौर्थ जोन, इस जोन, साउथ जोन, इस तरीके से अगर जोन हैं आपके पास, तो आपसे यह कहा जाएगा, कि किस जोन के बंदों ने कितने रुपे का mobile sale किया, या कौन-कौन से mobile उन्होंने sale किया, इस तरह के questions आप से पूछे जा सकते हैं तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम देखते हैं कि आर नाम के बंदों ने कितने रुपे का mobile sale किया, या एक काम करते हैं, हम इसमें एक कुछ एड़ करते हैं, यहाँ पर मैं देखता हूँ zone, यहाँ पर south, south, east, north, south, east, west, west, south, north, अब मैं आप से यह सवाल कर दूँ, कि आप मुझे बताएं कि north zone में, sorry, south zone में कितने रुपे का mobile sale हुआ है, तो बड़ा ही आसान सा सवाल है, आप इसे कर सकते हैं, इसके लिए फिर से हमने लगाया, equal to sumif, bracket को open किया, अब हमसे पुछा जा रहा है range, तो range वो column होगा, जिसमें से हमें ढूणना है, तो किस में से ढूणना है, जोन में से ढूणना है, हमारा प्रस्द यही था, कि south zone में, कितने रुपे का mobile sale हुआ है, तो हमने इसका range बनाया, और इस range में हमें क्या चाहिए, south चाहिए, तो south पे click किया, कॉमा लगाया, और प्रस्द क्या पूछा जा रहा है, कितने रुपे का, तो रुपे का sum निकालना पड़ेगा, तो sum range जो बनेगा, वो बनेगा रुपे का column, तो यहाँ पे हमने इसका sum बनाया, bracket close किया, और enterprise करते हैं, तो यह देखे हैं, हमारा आया है, 57,000, जड़ा देखते हैं, क्या सही result है, south में 20,000, फिर 15,000, यानि 35,000, फिर यहाँ पे south है, 12,000, 35,000, और 2, 47,000, और फिर यहाँ पे 10,000, यानि total 57,000, तो देखा आपने, कितनी आसानी से हमने ये data, निकाला, और sum if का function का इस्तमाल किया, अब यहाँ पे प्रस्ण में एक और करूँगा, कि इस list में से, R नाम के बंदों ने, कितने रुपे का mobile sale किया, या कितने piece mobile sale किये, R नाम, यानि starting character क्या होगा, R होगा, तो चलिए उसके लिए करते हैं, अगर हमें किसी character से कुछ ढूणना हो, sum कराना हो, तो वो हम किस तरीके से करा सकते हैं, आईए देखते हैं, इसके लिए हमने लगाया, equal to, sumif, bracket open किया, अब क्या कहा जा रहा है, range, तो name वाला column बनेगा range, तो हमने range बनाया, कौमा लगाया, पूछा जा रहा है criteria, तो हमारे पास criteria क्या है, R नाम के बंदे, तो अगर कभी भी किसी particular character से अगर हमें कुछ sum कराना हो, उसके लिए हम लगाते हैं double quote, चलिए पहले इसे आप देख लिए कि double quote आपको मिलेगा कहा, इसके लिए मैं keyboard निकालता हूँ, तो यह मेरे पास आगया है keyboard, यह देखिए, ठीक, एंटर के बाद वाले में आपको यहां पे double quote मिलेगा, इस जगा पे, यह उपर में जो आ रहे हैं, दो inverted कॉमा, यह जो दो उपर के आ रहे हैं, इन्हें हम कहते हैं double quote, चुकि यह उपर है, इसलिए मैं इस्तमाल करना होगा shift का, अब यह देखिए, अब यह highlight हो रहा है, यहां पे मैं shift दवाता हूँ, यह देखिए, तो इसे कहते हैं double quote, अब जड़ा इसे हम करके देखते हैं, तो यहां पे मैंने shift प्रेस किया और double quote लगाया, तो कुछ इस टाइप का आएगा, यहां पे मैंने लिखा R, और हमें ल फिर से हमें लगाना पड़ेगा double quote, तो यह क्या करेगा, कि R से start होने वाले जो भी नाम होंगे, उनको select कर लेगा, तो यह हमने बनाया criteria, यानि R नाम के बंदे चाहिए, फिर हमने लगाया comma, और हमारे प्रस क्या था, कि R नाम के बंदों ने कितने रुपे का mobile sale किया है, तो हमारे पास result आ चुका है, 59,000, चलिए देखते हैं क्या सही है, तो यह देखिए, यह R से शुरू हरा है, R, A, J या राज, तो इसने बेचा है, 15,000 का, फिर यहाँ पे रवी है, 8,000, यानि total हो गया है, 33, उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे रिया है, 26, तो 26 और 33 कितने हो ग करते हैं, इसके लिए मैं calculator का इस्तमाल करूँगा, तो हमारे पास क्या था, पहले 15,000, तो मैंने 15,000 लिखा, प्लस किया, उसके बाद क्या है हमारे पास, यह R, ठीक है, हो गया, रवी, यह देखिए, इसने बेचा है, 8,000 रुपे का, तो हमने 8,000 किया, प्लस किया, उसके बाद क्या है, रिया, रिया ने कितने है, 26,000 हमने लिखा, प्लस किया, उसके बाद, फिर से यहां पे देखिए, रवी है, जिसने 10,000 रुपे का मुवाइल से लिखिया है, तो फिर से हमने 10,000 लिखा, प्लस किया, तो देखिए, बिल्कुल सही अंसर आया है 59,000 तो समझ मैं आपको किस तरीके से हम एक करेक्टर से सम इफ का इस्तमाल कर सकते हैं एक चीज मैं आपको और बता देना चाहता हूँ कि अगर हमें पता नहीं है कि करेक्टर कितने है या किस चीज से स्टार्ट हो रहे हैं यहां पर करना यह चाहते है कि जिनके नाम 4 करेक्टर के हैं उनका सम दिया जाए 4 करेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ तो चलिए इसके लिए हम करते हैं एक्वल्टू लगाया स, उ, ए, ए, अ, आ, ऐ, ए, ए, फ ब्रेकट को उपन किया तो चार केरेक्टर का नाम, मतलब नेम वाला कॉलम बनेगा रेंज, तो हमने इसको रेंज बनाया, कॉमा लगाया, और यहां पे डबल कोट मार्क के अंदर, चार बार कोश्चन मार्क टाइप करेंगे, तो कोश्चन मार्क आपको कहा मिलेगा, मैं दिखा जैता हूं आपको, यह रहा कॉश्चन मार्क, जो उपर है इसलिए सिप्ट का इस्तमाल होगा, तो एक, दो, तीन, और एक, चार, फिर से यहां पे डबल कोट लगा दिया, तो अब यह क्या करेगा, कि इस लिस्ट में जिनके नाम चार अक्षरों के होंगे, उनका सम देगा, लेकिन सम किसका च प्रामा लगाया, और यूनिट अलो का रेंज बनाया, प्रेकेट क्लोस करते हैं, एंटर प्रेस करते हैं, तो यह देखे 16 आया है, रिजल्ट क्या सही है, चार नाम, यानि देखिए, यह रवी है, जिसने 2 पीस मोबैल सेल किया है, यहां पे रिया है, जिसने 9, 9 और 2, 11, फ मुझे उमीद है कि आप इसको बहुत अच्छे से करेंगे, आपके टेक्स्ट बुक में यह डेटाबेस दिया गया है, इसके साथ साथ इसमें क्या-क्या फंक्शन और किस तरीके से लगाया जाएगा, कहां पे रेंज है, कहां पे क्राइटेरिया है, और कहां पे सम रेंज ह यह भी आपको दिया गया है, तो मैं उम्मीद करूंगा कि इस फंक्शन को आप बहुत अच्छे से समझेंगे, और इसे करके देखेंगे, इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूं मैं अपने अगली वीडियो में कुछ नए फंक्शन के साथ, तब तक के लिए, कर दो